बात करेंगे राजधानी रायपुर की, जहां राज्य स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन हो रहा है। सोमवार को स्पर्धा में एक महिला ने पारंपरिक खेल फुगड़ी में रिकॉर्ड बनाया। महिला ने एक घंटे इकतीस मिनट और अट्ठावन सेकंड तक लगातार फुगड़ी खेलकर ओलंपिक में अपना नाम दर्ज करवा लिया। chhattisgarh ग्रामीण अंचल से आई ओशो बाई ने chhattisgarh सरकार और सीएम को धन्यवाद करते हुए कहा कि बचपन से वो फुगड़ी खेलती थी, लेकिन शादी के बाद और घर की जिम्मेदारियों के साथ ये कहीं पीछे छूट गया था। chhattisgarh सरकार ने छत्तीसगढ़िया ओलंपिक करवा के फिर से पुरानी चीजों को नया किया है।
लगातार जारी हवे और यही क्रम में आज राजधानी रायपुर के इंडोर स्टेडियम में फुगड़ी में रिकॉर्ड दर्ज कराए गए हैं। एक घंटा इकतीस मिनट और अंठावन सेकंड के जो ये फुगड़ी है ओला किए गए हैं। और फुगड़ी करैया जो महिला है वो हमर संग है। आप एक घंटा अंठावन सेकंड और इक, जो इकतीस सेकंड जैसे जो है आप फुगड़ी करे हो, जितना जो आप बेरा है कैसे कर ले हो आप इतना?
शक्ति रही त कर ले मैडम बखत खेलत रहे हाँ और ससुराल आना बिहाह हो के तब नहीं खेल पा रहे हैं। तब भूपेश बघेल हमला जब अवसर मिलिस ना तो ये देख फिर यह करे हाँ खेले के।
तो सरकार हम मौका दिस तभी आप फुगड़ी खेले हो, सामान्य दिन में का ससुराल में नहीं खेलत रहे हो आप फुगड़ी?
नहीं, नहीं खेलत रहे हाँ। अब ना वो आर्डर दिस ना तब फिर खेले के चालू करे हमें हैं। मोर गाँव पंचायत में खेले हाँ, तहन ओकर सूरा पंचायत में गए हाँ, और गरिया ऐसी सिवनी पंचायत गए हाँ, गरियाबंद जिला गए रहे हाँ, सब में फर्स्ट आए हाँ।
अच्छा, आप दूसर जिला में भी आप फर्स्ट आए हो। बचपन के शौक रहिथे लइका बच्चा मन फुगड़ी खेलते, कई तीज तिहार में भी एला शामिल करे गए। राजधानी रायपुर में आके फुगड़ी खेले के बाद कैसे लगत है आपला?
बढ़िया लागत है।
हमर संग कोच भी है जो सिखात हैं भी फुगड़ी भी और लगातार एमन के मॉनिटरिंग भी करत हैं। ये तरीके के रिकॉर्ड दर्ज कराए जाना सर, जो जो हमर सभ्यता में रहीन है, जो गांव गई से उपजे खेल रहीन है, आज chhattisgarh में परचम लहरावत है लोग ये खेल ला खेल के, का कहो?
बहुत बहुत मतलब ये क्या है, आज तक ऐसे हमर युवा मन ला तो मौका मिलत रही से, बुजुर्ग मन ला मौका नहीं मिल पात रही से, जे ऐसे मौका मिलीस। और हमर जो आसो बाई है ना, आसो बाई जी है इतना सुंदर, हमला खुद आश्चर्य होते सर कि कोई महिला वो भी इतना उम्र दरार है ना, इतना अच्छा से ये करी से, धन्य है सरकार ला।
तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक लगातार जारी हवे, यही क्रम में राजधानी रायपुर में फुगड़ी में रिकॉर्ड दर्ज कराए गए हैं और यहाँ के लोगन मन में जो चेहरा में जो खुशी है वह साफ तरीके से जाहिर हुआ थे, साफ तरीके से दिखत है। आगू भी यह खेल जारी रही, लेकिन राजधानी रायपुर में आज फुगड़ी में आसो बाई है रिकॉर्ड दर्ज करे है। एक घंटा अंठावन मिनट तक लगातार ये बुजुर्ग महिला हा फुगड़ी करत हुए अपन नाम से और chhattisgarh में एक अलग ही परचम लहराए है। कैमरामैन इकराम के साथ मोनिका दुबे, INH news, Raipur.